Hello friends, welcome to Language Facts. So आज हम अपने लेक्चर को कंटिन्यू करते हैं। हमने पिछले लेक्चर में सम देखा था मैट्रिक्स का, आज हम multiplication देख रहे हैं। आज हम कोड नहीं देखेंगे, आज सिर्फ हम लॉजिक समझेंगे, कोड हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। लॉजिक multiplication की मैंने पहले वीडियो डाली हुई है, बट अब हम फिर से कर लेते हैं। तो हमने दो मैट्रिक्स लिए, एक मैट्रिक्स लिए ए, एक ली है बी। ठीक है, ए मैट्रिक्स है टू क्रॉस थ्री की, बी मैट्रिक्स है थ्री क्रॉस टू की। ओके, फर्स्ट थिंग हमें ये पता होना चाहिए ये multiplication पॉसिबल भी है या नहीं। अगर पॉसिबल है तो आउटपुट क्या है। पॉसिबल होने के लिए क्या होना चाहिए, जैसे हमने मान लिया ये आर वन है, ये सी वन है, ये are to है, ये सी टू है। R one row one, C one column one, R two row two, C two column two. ठीक है, तो हमेशा कॉलम फर्स्ट और रो सेकंड, मतलब सेकंड मैट्रिक्स की रो और फर्स्ट मैट्रिक्स की कॉलम इक्वल होनी चाहिए, तभी multiplication पॉसिबल है, नहीं तो multiplication पॉसिबल ही नहीं है मैट्रिक्स की। तो हम देख रहे हैं यहाँ तो इक्वल है, तो मतलब पॉसिबल है। तो हम क्या करेंगे, हमें कैसे पता चलेगा इसका आउटपुट क्या आएगा। आउटपुट के लिए हम आर वन और सी टू की, जो हमारा आर वन और सी टू बचा वो उतनी हमारी आउटपुट में उतने की मैट्रिक्स बनेगी। जैसे आर वन टू था तो मैंने टू लिखा, सी टू टू था तो मैंने टू लिखा, तो मतलब टू क्रॉस टू की ही मैट्रिक्स बनेगी। इतना समझ में आया। अब हमें देखना लॉजिक, हमारी multiplication नॉर्मली होती कैसे है कि हम करते हैं फर्स्ट रो को सेकंड, फर्स्ट मैट्रिक्स की रो को सेकंड कॉलम, सेकंड मैट्रिक्स की कॉलम के साथ मल्टीप्लाई, देन वो ऐड होके यहाँ पे आंसर आता है। वो कैसे आता है, one into one one plus two into three, two three ज़ा सिक्स प्लस थ्री इंटू फाइव, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। तो ये कितना हो गया, fifteen plus six plus one twenty two. ठीक है, तो यहाँ पे आ गया हमारा ट्वेंटी टू। ऐसे ही हमारी फर्स्ट रो, फर्स्ट मैट्रिक्स की फर्स्ट रो सेकेंड मैट्रिक्स की अब सेकेंड कॉलम की, जैसे one into two Two plus two into four, two four जा एट प्लस सिक्स इंटू थ्री, सिक्स थ्री ज़ा eighteen. Done. Eight plus two ten, ten plus eighteen twenty eight. यहाँ पे हमने ट्वेंटी एट लिख दिया। ऐसे ही हमारे ये दोनों भी आ जाएंगे। अब हमारे इसके पीछे लॉजिक क्या होगा, हमारी लगेंगी फॉर लूप। मैंने ये रो वन था और ये था कॉलम टू। रो वन को मैंने एक वेरिएबल दे दिया आई असाइन कर दिया, और कॉलम टू को मैंने एक वेरिएबल असाइन कर दिया जे। चल क्या रहा है, फर्स्ट रो ये ज़ीरो कोमा ज़ीरो है, ज़ीरो कोमा वन है, ज़ीरो कोमा टू है, मतलब कि zero one two row number same है हमारा। यहाँ पे ज़ीरो ही बन रहा है ना रो नंबर, मतलब बाहर रो चलेगी। तो I is equal to zero, I less than row, row क्या है R one, I plus plus. ठीक है, नेक्स्ट क्या हो रहा है, हमारी रो इसके कॉलम के साथ zero comma zero, zero comma one, zero comma two, column number fixed है तो कॉलम ले लेंगे सेकंड मैट्रिक्स का, वो हमने जे से रिप्रेजेंट किया है। J is equal to zero, J is less than C two, J plus plus. अब हमें एक और वेरिएबल लेना है, वो क्यों लेना है वो समझते हैं हम। वो हमें इसलिए लेना है कि एक वेरिएबल लेना है हमें। हम देख रहे हैं यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हुए कि हमारी एक मैट्रिक्स है ए, जो कि हमारी रो नंबर तो ले रही है आई, ये क्या हो रहा है zero one two, zero one two, लेकिन ज़ीरो वन टू बन नहीं रहा। वो कैसे नहीं बन रहा, अब यहाँ पे हम रो तो ले नहीं सकते क्योंकि रो तो क्या है ज़ीरो और वन ही है सिर्फ, तो रो तो हुई ही नहीं, और आ, आ, तो आई हम ले ही नहीं सकते दोबारा के लिए। तो हमने एक वेरिएबल लिया के, जो हमारा ज़ीरो वन टू चलाएगा। ठीक है, ऐसे ही हमारी क्या हो रही है, मल्टीप्लिकेशन हो रही है किसके साथ, दूसरे मैट्रिक्स के साथ, जिसका क्या है रो चेंज हो रही है और कॉलम फिक्स्ड है। कॉलम फिक्स्ड है तो कॉलम को तो हम जे लिख देंगे, रो चेंज हो रही है, रो फिर से ज़ीरो वन टू हो रही है, तो हम के वेरिएबल ले लेंगे जिसमें हमारा सम हो रहा है, तो हमने सम नाम का एक वेरिएबल ले लिया।
उसको ऐड करते गए हम। अब आया समझ में? ये ऊपर हम डिफाइन भी कर दे, कर देंगे कि कैसे कर रहे हैं। तो अब हम एक थर्ड वेरिएबल लिया के, जो कि कहाँ तक चलना चाहिए, zero one two, zero one two चलना चाहिए, मतलब थ्री से लेस। थ्री से लेस थ्री वैल्यू क्या है, सी वन और आर टू की थ्री वैल्यू है, मतलब थ्री से कम चलना चाहिए। फिर चाहे सी वन से कम चले आर टू से कम चले, यहाँ पे हम कुछ भी लिख सकते हैं, चाहे सी वन लिख सकते हैं चाहे आर टू लिख सकते हैं, मर्जी है। देन के प्लस प्लस, इसके बाद क्या हो जाए, multiplication हो जाए, तो यही स्टेटमेंट दोबारा से हम लिख देंगे, sum is equal to sum plus A I K into में बी ऑफ के जे। देन हमें आगे वाली में प्रिंट कराएंगे, अभी के लिए यही रखते हैं। और सम की वैल्यू कहाँ पे हमें स्टोर करानी है, C of I, sorry C of I J में। थर्ड मैट्रिक्स हमने सी ली है जिसके आई जे की में वैल्यू क्या स्टोर हो जाए, सम वाली। उसके बाद हमें एक चीज़ और करनी है, वो क्या करनी है, सबसे मेन चीज़ है, हमें सम की वैल्यू को फिर से इनिशियलाइज करना है। क्यों करना है, क्योंकि इसमें अब वैल्यू स्टोर है, जैसे इसमें ट्वेंटी टू वैल्यू स्टोर है, तो अब वो दोबारा जब लूप चलेगी तो इसमें ऑलरेडी वैल्यू स्टोर होगी, ज़ीरो नहीं आएगा, जिससे हमारा आगे के सम गड़बड़ हो जाएंगे। तो हमें क्या करना होगा, इस वाली लूप से पहले वाली लूप में हमें सम की वैल्यू को इनिशियलाइज करना होगा। तो हम क्या कर देंगे, sum is equals to zero. ठीक है, आया समझ में? मैं, मेरे ख्याल से आपको सबसे ज़्यादा मेन कन्फ्यूज़न होती है कि हम थर्ड वेरिएबल लेते क्यों हैं, क्या काम है। मेरे हिसाब से आपको समझ आ गया होगा। अगर कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में डाल देना। आज के वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू। इस चैनल को सब्सक्राइब करने वालों का आभार।